दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल भर्ती के संदर्भ में अगर देखा जाए तो आप सभी के लगातार कमेंट आ रहे हैं कि भैया आखिरकार नियुक्ति पत्र का जो वितरण है आखिरकार कब किया जाएगा। अगर देखा जाए नियुक्ति पत्र तो इस पर भी चर्चा हम करेंगे ही करेंगे, लेकिन उससे पहले देखिए कहा जा रहा है अभ्यर्थियों का हंगामा, रिक्त पदों को भरने की मांग। जाहिर सी बात है बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो फाइनली किसी न किसी कारण से वो सिलेक्शन से बाहर हो गए हैं, ठीक है। और बात करें हम टोटल भर्ती चल रही थी आठ हज़ार पचासी पदों के लिए, तो टोटल अगर देखा जाए तो पूरे कम्प्लीटली पद भी नहीं भर रहे हैं, फिर भी जो है कुछ वेटिंग पर पद हैं उनको भरने के लिए अभ्यर्थियों की लगातार मांग जारी है। देखिए भाजपा कार्यालय पर का घेराव कल की डेट में हुआ था और यहाँ आपको पता है फाइनली अगर हम कहें तो जिला आवंटन की सूची भी जारी कर दी गई है और किसका कहाँ किस ज़िले में सिलेक्शन हुआ है फाइनली आपने इस चीज़ को भी देख लिया होगा, ठीक है। तो फाइनली हम इन सभी मुद्दों पर चर्चा करेंगे। दोस्तों मैं हूं संजय, आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मैं निवेदन करूंगा कि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। सबसे पहले कुछ अपडेट्स हैं जिसे हम दिखाना चाहेंगे। देखिए आपके लिए अपडेट्स लगी है सबसे ऊपर लेखपाल के रिक्त पद भरने की मांग। अब यहाँ कहा जा रहा है प्रदेश के विभिन्न जिलों से आए अभ्यर्थियों को लेखपाल के रिक्त पदों की भर्ती को मांग को लेकर शनिवार को आज़ाद पार्क में बैठक की। आगे कहा जा रहा है अभ्यर्थियों का कहना है कि लेखपाल भर्ती का रिजल्ट जो है 30 दिसंबर को घोषित किया गया। इसमें दो सौ तिरपन अभ्यर्थियों को औपबंधिक रूप से सम्मिलित किया गया तथा दिव्यांग श्रेणी के अभ्यर्थी उपलब्ध न होने के कारण एक सौ अट्ठासी पदों को कैरी फॉरवर्ड कर दिया गया है। आगे कहा जा रहा है बहुत से चयनित अभ्यर्थियों के कार्यभार न ग्रहण करने से बड़ी संख्या में रिक्त पद रह, रह गए हैं। आगे कहा जा रहा है जो है इस अवसर पर शिव कुमार पांडे ये सारे लोग मौजूद रहे। और भी यहाँ चीज़ें हैं, देखिए यहाँ इको गार्डन में भी अभ्यर्थियों के द्वारा धरना प्रदर्शन किया गया। देखिए पुलिस प्रदर्शनकारियों को बस में बैठाकर भेजा इको गार्डन, यहाँ चीज़ों को आप देख पा रहे हैं। अब यहाँ से आप इस इसे भी पूरी अपडेट्स देख लीजिए। देखिए लेखपाल भर्ती के दिव्यांग अभ्यर्थियों ने भाजपा कार्यालय का किया घेराव। इसके अंतर्गत कहा जा रहा है कि लेखपाल भर्ती में सम्मिलित करने की मांग को लेकर दिव्यांग अभ्यर्थियों ने शनिवार को भाजपा कार्यालय का कार्यालय का घेराव कर प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों का आरोप है कि दिव्यांग कैटेगरी के अभ्यर्थियों को अंतिम परिणाम में बाहर कर दिया गया है। प्रदर्शनकारियों को पुलिस बस में बैठाकर इको गार्डन रवाना किया गया। आगे कहा जा रहा है प्रदर्शनकारियों ने मुख्यमंत्री को ज्ञापन प्रेषित कर मांग पूरी न होने पर सामूहिक आत्मदाह करने की चेतावनी दी है। आगे कहा जा रहा है प्रदर्शन में शामिल जीवनाथ कटारिया ने बताया कि लेखपाल भर्ती 2022 में 309 पदों का विज्ञापन जारी हुआ था। इसमें दिव्यांग अभ्यर्थियों को ओएच कैटेगरी भी शामिल थे। आगे बताया कि लेखपाल भर्ती परीक्षा में भर्ती में एक सौ अट्ठासी सीटें खाली रह गई। बताया कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग शासनादेश का हवाला देकर दिव्यांग अभ्यर्थियों की सभी कैटेगरी के छात्र इस भर्ती में अंतिम परिणाम से बाहर कर दिया गया है। अब यहाँ जो लोग कह रहे थे कि क्या रिक्त पदों को भरने के लिए अतिरिक्त अवसर मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो देखिए रिक्त पदों को भरने के लिए टोटल अगर हम बात करें तो ध्यान दीजिएगा, कभी भी वेटिंग लिस्ट जारी नहीं की है यूपी ट्रिपल एस सी ने। हालांकि आप सभी का प्रदर्शन लगातार अगर जारी रहेगा तो कुछ न कुछ इस पर जो है क्रिया प्रतिक्रिया जरूर होगी, लेकिन फिलहाल के लिए आज तक का रिकॉर्ड यही रहा है कि कभी यूपी ट्रिपल एस सी आयोग किसी भी भर्ती के लिए अपना वेटिंग लिस्ट जारी नहीं किया है। अब बात करते हैं नियुक्ति पत्र में की अधिसूचना। देखिए एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जहां तक नियुक्ति पत्र का सवाल है, मैंने आपको बताया है फरवरी में 100 परसेंट आपको नियुक्ति पत्र मिल जाएगा, ठीक है। जिला आवंटन इत्यादि की सूची आपकी जारी कर दी गई है, बस रह गया है तो सिर्फ नियुक्ति पत्र वितरण का। फिलहाल के लिए यह काम भी बहुत तीव्र गति से हो रहा है, ठीक है। आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना होगा, ये मानकर चलिएगा कि 15 से 20 फरवरी तक हर हाल में आपका जो फाइनल नियुक्ति पत्र का वितरण है वो आयोग के द्वारा करा लिया जाएगा। और अगर देखा जाए तो सरकार इस चीज़ को लेकर लगातार जो है निर्देशित कर रही है यूपी ट्रिपल एस सी आयोग को, चूंकि लेखपाल की भारी भरकम कमियां हैं, इस वजह से जो भी भर्ती या कहा जाए आठ हज़ार पचासी पदों के लिए जो भर्ती आपकी प्रोसेस में चल रही है, इस भर्ती को बहुत जल्द से जल्द फाइनल किया जाएगा, ठीक है। तो आशा करते हैं दिए गए जानकारी से आप संतुष्ट हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो समाप्त करते थैंक्स, धन्यवाद।